दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस टाइप का इमेज क्रिएट करना सिखाने वाला हूं। एआई की मदद से आप इस टाइप का फोटो कैसे बना सकते हैं श्री राम जी का, जो कि आपने देख लिया है। मुझे आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, सारे फोटो आप देख सकते हैं। यहाँ पर इस टाइप का आप भी आपके नाम का बना सकते हैं, जो कि टी शर्ट जो है उस पर मेरा नाम लिखा हुआ है। यहाँ पर आप अपना नाम भी लिख सकते हैं और इस टाइप का जो है इमेज आप जनरेट कर सकते हैं। जितने चाहे उतने आप बना सकते हैं। किस तरीके से बनाए जाते हैं इंस्टाग्राम पर अगर आप देखेंगे तो इस टाइप के जो इमेज है वो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और रील्स के अंदर भी आपने देखा होगा, प्रोफाइल पर भी काफ़ी भाइयों ने अपलोड कर रहे हैं और मिलियंस में उन पर लाइक्स है, जो कि यार बहुत ही ज़्यादा क्रेजी, यानी कि जो इमेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और देखने में बहुत ज़्यादा ट्रेंड मतलब ट्रेंडिंग फीचर्स है, पिक्चर है। और अभी आप खुद कैसे इस तरह का इमेज क्रिएट करेंगे इस वीडियो में हम आपको यही सिखाने वाले हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा और आपको कमेंट में क्या लिखना है मैं एक ही चीज़ आपको बताने वाला हूँ, जय श्री राम कमेंट में ज़रूर से लिख देना प्लीज़। यार दोस्तों मैं इस वीडियो को बनाने में थोड़ी सी मेहनत कर रहा हूँ तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपको इतना सा काम कर देना। और वीडियो अगर आपको पसंद आती तो लाइक का बटन दबा के इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप पर अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर से शेयर कर देना, ताकि वो भी अपने नाम का इस टाइप का जो है वो इमेज बना सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर और कंप्लीट आपको एक एक करके सिखाते हैं कि कैसे आप बनाएंगे। तो चलिए शुरू।
तो यहाँ पर मैं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पर जो हमने यहाँ पर जो इमेज जनरेट कर रखा है, देखिए यहाँ पर मेरा नाम लिखा हुआ है श्री राम जी का। यहाँ पर आप फोटो देख सकते हैं, पूरा अयोध्या का यहाँ पर मंदिर टाइप का यहाँ पर इमेज आ रहा है। और यहाँ पर ये भी आप देख सकते हैं। तो इस टाइप का आप अपने नाम का बना सकते हैं। यहाँ पर जो पीछे जो t-shirt है इस पर मेरा नाम लिखा हुआ आ रहा है और इसके अंदर भी मेरा नाम लिखा हुआ आ रहा है ए एस आर, जो कि आप देख सकते हैं। देखने में है वो काफ़ी ज़्यादा गजब यहाँ पर लग रहा है। वो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में भी अभी ये जो है वो फ़ोटो चल रहा है। तो आपको क्या करना है, इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी मैं आपको सबसे पहले वो बता देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके एक वेबसाइट को आपको सर्च करना है। यहाँ पर लिखेंगे आप बी I N G, यहाँ पर इतना लिखेंगे तो ये वेबसाइट आ जाएगी सेकंड नंबर पर AI imagegenerator, इस पर आपको क्लिक कर देना है। वेबसाइट आ जाएगी, सबसे ऊपर रहेगी, आप इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। इसमें आपको सबसे पहले अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट अगर आप बनाएंगे नहीं तो आप यहाँ पर इस टाइप का जो है वो इमेज जनरेट नहीं कर सकते। इमेज बना, यहाँ पर जो है अकाउंट मैंने पहले से बना रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन मैं इस अकाउंट को यहाँ से हटा देता हूँ और आपको नया अकाउंट बना के दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, इस तरह का पेज आएगा। उसके बाद आपको क्रिएट वन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको ईमेल डालनी होगी। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है जिसमें आपको जितनी चाहिए उतनी ईमेल मिल जाएगी। आप इसको ओपन करेंगे तो ये एप्लीकेशन ओपन होते ही कुछ इस तरह का यहाँ पर आपके सामने पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ईमेल मिल जाएगी, इस तरीके से आप देखेंगे। यहाँ पर आप इस ईमेल यहाँ पर कॉपी पे क्लिक करेंगे, ईमेल कॉपी हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर लाके उसको पेस्ट कर देना है और आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पर ये ऑलरेडी यूज हो गए, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, इस एप्लीकेशन में आएंगे, इसको यहाँ पर चेंज पे क्लिक करके येस पे क्लिक कर देंगे। तो अभी हमारे पास दूसरा नया ईमेल हमें मिल चुका है, इसको हम कॉपी करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस मेल को पेस्ट कर देंगे और उसके बाद हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्रिएट पासवर्ड आपसे पूछा जा रहा है, तो कोई भी आप अपने हिसाब से एक पासवर्ड बना लेना। ओके, उसके बाद हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, कंट्री इंडिया रखना है और डेट ऑफ बर्थ के अंदर जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं एग्जाम्पल से सेलेक्ट कर लेना, लेकिन वो 18 साल से ऊपर होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर एक एंटर कोड दिखा रहा है, तो जो अभी हमने ईमेल डाला है उस पर एक कोड सेंड किया गया था, एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। उसके बाद ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको इनबॉक्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर एक मेल मिलेगा जिसमें जो कोड है इसको कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको रिटर्न यहाँ पर आके इस कोड को पेस्ट करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट बन जाएगा। हमें एक बार यहाँ पर वेरीफाई करना पड़ेगा, उसके बाद हमारा अकाउंट कंप्लीट वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा आप वेट करेंगे, यहाँ पर वर्किंग प्लीज लोडिंग दिखा रहा है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने दो टाइप की इमेज है। ये जो हाथ वाला इमेज है ये जिस पोजीशन में है तो इधर वाले इमेज को भी उसी पोजीशन में रखना होगा। तो इधर दो एरो आपको मिल रहे थे, इस पर क्लिक करके इसकी पोजीशन आप सेम करेंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे तो ये यहाँ पर वेरिफिकेशन डन हो जाएगा और आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। बस अब आपको कुछ नहीं करना, अकाउंट क्रिएट होने के बाद अभी हम जितना चाहे उतना यहाँ से इमेज जनरेट कर सकते हैं, इसलिए आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। हमने अपने पहले वाले अकाउंट में लॉगिन कर लिया है। आप इस लिंक को ओपन करेंगे, कुछ इस तरह का पेज आएगा। मैंने आपको अकाउंट बनाना सिखा दिया किस तरीके से आप बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको एक टेक्स्ट दे दूंगा जिसमें सब कुछ ऑलरेडी लिखा हुआ होगा। उसमें आपको जो क्या चीज़ चेंज करनी है, यहाँ पर मैं इसको कॉपी करके यहाँ पर डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने अपना नाम लिख रखा है, तो इसकी जगह पर आपको आपका जो भी नाम है वो लिख देना है इसके बीच में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमने ऑलरेडी सब कुछ कंप्लीट डाल रखा है, तो उसमें आपको कुछ भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप श्री राम जी की जगह पर अगर आप हनुमान जी का नाम डालेंगे तो उनका इमेज जनरेट होके आ जाएगा। आपको जो भी पसंद है यहाँ पर अपने हिसाब से चेंज कर करके आप अलग टाइप का जो है वो बना सकते हैं। हमने यहाँ पर पूरा कंप्लीट, हम यहाँ पर आएंगे वेबसाइट पर, इसको हम पेस्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। थोड़ा सा वेट करना है, हमारा जो इमेज है वो यहाँ पर क्रिएट होके जनरेट होके सक्सेसफुली हमें मिल जाएगा, जिसे हम कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट लेगा, उसके बाद एक नहीं कम से कम चार टाइप के आपको फ़ोटो मिल जाएंगे जो कि फुल हाई क्वालिटी में मिलेंगे। AI इतना फास्ट हो चुका है कि हम इससे जो चाहें वो इमेज उस टाइप का जो है इमेज जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं और अकाउंट कैसे बनाना है मैंने आपको बता दिया।
सो फाइनली टोटल हमारे तीन फ़ोटो आ चुके हैं, जो कि यहाँ पर आप क्लिक करके देखेंगे तो यार फ़ोटो यार बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल यहाँ पर आए हुए हैं। यहाँ पर आप देखिए सारे पब्लिक का फ़ोटो है, श्री राम जी का फ़ोटो है, मंदिर का फ़ोटो, यहाँ पर मेरा नाम भी आ रहा है। और यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर जो शर्ट पे इस पर मेरा नाम लिखा हुआ है, श्री राम जी का फ़ोटो है आगे। इस तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे, अगर इस तरीके से नाम में थोड़ी सी मिस्टेक होती है तो आप अपने नाम को सही तरीके से लिख कर फिर से डालेंगे और यहाँ पर हम रिटर्न क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो अभी जो इमेज वापस जो क्रिएट होगी वो अलग टाइप की होगी। हमने जो ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट की वो यहाँ पर आप देखेंगे नीचे हमें मिल जाएगी और जितनी भी हम क्रिएट करेंगे वो हमें रिसेंट में नीचे मिल जाएगी। तो ये हमने सारी क्रिएट की थी जो कि मैंने आपको दिखा दिए थे आप प्रीव्यू में। तो ये सारी इमेज यहाँ पर ऑलरेडी पड़ी हुई जिस पर हम क्लिक करके इनको सेव कर सकते हैं, ठीक है। जिनका अभी हम अभी जो क्रिएट हुई रिसेंटली वो हमें यहाँ पर मिल चुकी है, ठीक है। तो थोड़ा सा हम ये वेट करेंगे तो और हमारे सामने नई और इमेज जनरेट होके आ जाएगी जिसका हम यूज़ कर सकते हैं, जो कि डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया होगी। देखिए अभी जो हमारे पास जो इमेज है वो बहुत ही बढ़िया इमेज टाइप की इमेज है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर राम जी का फोटो आ चुका है और यहाँ पर जो बाकी अल खड़े हैं इन सभी के ऊपर इस तरीके से ये आ चुका है। और साइड में स्क्रॉल करेंगे, ये देखिए ये फोटो आ चुका है जिसमें श्री राम जी यहाँ पर पीछे बैठा है, जो कि यार ये बहुत ही गजब तक है। तो यहाँ पर आप थ्री लाइन पे क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड हो जाएगा। और एक ये भी बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपको जो भी पसंद है आप इस तरह से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो में आपको मैंने कंप्लीट बता दिया कि किस टाइप से आप ऐसा इमेज जनरेट कर सकते हैं। हम और ही इस पर नेक्स्ट लेवल वीडियो लेकर आने वाले हैं, जो कि बहुत ही जल्द आपको इसी चैनल पर मिलेगी। तो ये अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करके शेयर कर देना। बाकी हमने ये सारी इमेज जो है वो इसी से जनरेट की है। यह ताजमहल की ईमेल है जो कि आप इमेज है जो कि आप देख सकते हैं। और ये वाला जो इमेज है ये भी हमने इसी से जनरेट किया और ये वाला हनुमान जी का भी हमने यहाँ से जनरेट किया था। और ये भी श्री राम जी का जो ये फ़ोटो वो मुझे ये वाला जो फ़ोटो वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल लगा। आप अलग-अलग तरीके से उसमें करते जाएंगे तो काफ़ी टाइप के अलग-अलग टाइप के जो फ़ोटोज़ हैं वो यहाँ पर आपको जनरेट मिल जाएंगे जिनका आप यूज़ कर सकते हैं।